integration of cos to the power 4x dx see, यहाँ पर मैं इसको break करूँ step से cos square x to the power 2 dx right, अब देखिए, यहाँ से हम right cos square x को हम क्या लिख सकते हैं cos square x को हम लिख सकते हैं 1 plus cos 2x over 2 इस वाले formula से सो देखिए, मैंने हाँ पर इसको value को put कर देना है so, you'll get 1 plus cos 2x over 2 to the power 2 dx देखिए, यहाँ पर 2 जो हमारा है वो as a constant हम इसको भाले रेते हैं 2 to the power 2 से हमको as a 4 भाले निकल जाएगा so, मैंने as a 4 भाले लिया so, यहाँ से आपको मिल जाएगा देखिए, मैं अब इसको करते हैं, open कर देते हूं so, 1 plus cos square 2x plus 2 cos 2x dx इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं अब देखिएगा अब हमारे पास इसके लिए कोई form नहीं है हम इसका direct integration कर सकते हैं इसका कर सकते हैं, but इस जर्म इसका नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर हमें इसका form ready करना होगा तो हम इसको कैसे करेंगे हमारे पास cos 2x का form होता है 2 cos square x minus 1 अगर मैं इसको twice कर दूँ तो मैंने इसको twice किया तो देखिए आपको क्या मिल जाएगा cos 4x हमने किया तो हमको मिलेगा 2 cos square 2x minus 1 हमको need सिर्फ इसकी है cos square 2x की need है तो मैंने इसको लिख देना है cos square 2x is equal to 1 plus cos 4x over 2 इसको मैं ऐसे लिख सकते है आप हमने देखिए हम इसको replace कर देना है इसके साथ मैं तो जब हम replace करेंगे तो हमको यहाँ से क्या मिलेगा 1 over 4 यह हमने इसको बहार रखा देखिए integration of 1 dx plus 1 over 2 हमने इसको बहार रखा इसको मैं लिख सकते हूँ 1 plus cos 4x dx है ना यह हमारा हो जाएगा plus 2 integration of cos 2x dx जो हमने हाँ पर start किया था अब देखिएगा अब इसमें हम क्या कर सकते हैं 1 over 4 it is x plus 1 over 2 x plus 1 over 2 so it is sin 4x over 4 तो हमको यह हम से यह मिल जाएगा then plus यह हम से दिखिए पर क्या मिलेगा cos 2 यह हमारा हो जाएगा sin 2x over 2 यह से close हो गया so अब हम देखिए क्या कर सकते हैं यहाँ पर इस time को cancel कर सकते हैं और 1 over 4 का अंदर multiply कर सकते हैं so हमको यह से क्या मिलेगा x over 4 plus x over 8 plus sin 4x यह पर x over 2 होगा न x over 2 यह पर लिख दिया so यह हमारा क्या हो जाएगा sin 4x over 4 सिर्फ इतना बचेगा so sin 4x over this so यहाँ से हमारा क्या आजाएगा यह मिलेखिए क्या मैंने यहाँ पर 2 से देखिए 8 हो जाएगा so 8 then 32 यह 32 में convert हो जाएगा so plus sin 2x over 4 यह आएगा अब यहाँ से दिखे हम क्या कर सकते हैं इसको more simplify कर सकते हैं so यहाँ से हमारा हो जाएगा 3x over 3x over 8 plus sin 4x over 32 plus sin 2x over 4 plus c it is your final solution